दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं Hindustan ki bat, मैं हूं आपके साथ रमन। हर प्रकार की पॉलिटिकल व क्राइम तमाम बड़ी खबरों को लेकर लगातार हाजिर रहता हूं। आज मॉर्निंग का टाइम है, मैं जनपद जौनपुर के मछली शहर तहसील के अंतर्गत ग्राम सभा भिदुना में मौजूद हूं। लेकिन आजकल भी चोरों का कहीं न कहीं आतंक अभी कमज़ोर नहीं नजर आ रहा है। आज मैं मीरगंज थाना क्षेत्र के भिदुना ग्राम सभा में मौजूद हूं। यहां बताया जा रहा है कि रात में डेढ़ लाख के लगभग दो भैंस चोर उठा ले गए। बगल में सोए भी थे लोग, लेकिन इनका बिजनेस भी दूध का ही था। दो भैंसों का दूध लेते थे और अगल बगल से जो भी दूध का अपना इनका रहा उसका व्यापार भी करते थे। लेकिन सुबह जब निकालने जाते हैं तो भैंस वहां से गायब हो जाती हैं। बड़ा सवाल इस बात का है कि लगातार जो चोरों का कहीं न कहीं बात की जाती थी कि चोरी खत्म हो गई, लेकिन आज भी पुलिस प्रशासन कहीं न कहीं इसमें कमज़ोर नजर आ रहा है। बगल में मीरगंज थाना पड़ेगा, इसके बॉर्डर पे कहीं न कहीं ये बनवा पुलिस बूथ पड़ेगा, बगल में मियाँ चक पुलिस बूथ पड़ेगा। अब आप ही बता दीजिए कि बूथ रहते हुए और किस बॉर्डर से वो भैंस चुरा ले गए। रात का बेला था, लेकिन आज भी पुलिस भी पैसा लेकर कहीं न कहीं नाकामी दिखा रही है अपनी, और पैसा लेकर लगातार पशु तस्करी करा रही है। हमें कहने में कोई गुरेज नहीं है, लगातार हम लोग भी अपनी आंख से देख रहे हैं, पुलिस प्रशासन लगातार अपनी नाकामियों से बर्ताव नहीं कर रही है। उसी की बातचीत करने के लिए पूरा परिजन मौजूद है और लगभग डेढ़ लाख का नुकसान है। सबसे पहले तो आपका नाम?
शंभुनाथ यादव।
शंभूनाथ जी, कैसे पूरा मामला रहा बताएं।
ऐसा है कि <laughs> एक बजे मैं उठा, एक बजे
जी जी, बताइए अपनी समस्याओं को एकदम।
एक बजे के बाद एक घटना घटी।
जी।
हाँ, एक एक के पहले घटना नहीं घटी है।
जी।
और उसके बाद जब मैं सुबह उठा भैंस को निकालने के, दूध का मेरा बिजनेस है, और देखा कि भैंस कोने थी, बैल और गाय पूरे थे, लेकिन भैंस मेरी नहीं थी।
जी।
भैंस का बच्चा है, लेकिन भैंस दोनों नहीं है।
जी। मुख्यमंत्री जी, मेरा खासकर आपसे निवेदन है कि उन पुलिसकर्मियों को ऐसे तमाम थानों पर सचेत कराया जाए कि लगातार कहीं पुलिस पशु तस्करी को लेकर पैसे के लिए महीने का एक रकम बांध दी है, उन सभी चीज़ों पर विशेष ध्यान दिया जाए। किसी किसान का अगर दो भैंस चोरी होना ये भी सवाल है, और वो भी डेढ़ लाख से दो लाख की वो संपत्ति थी। और लोग बातचीत कर रहे हैं मेरे साथ। आप क्या नाम है आपका?
जी, महेंद्र कुमार यादव।
महेंद्र जी, आप बताइए क्या पूरा घटनाक्रम रहा यहाँ का?
मैं सुबह उठा जो है नहा करके, मैं सुबह कोर्ट जाता हूँ, नहा करके जब सूचना मिली जो है नहा रहा था, सूचना मिली कि भैंस घर पे नहीं है, तो हम आए यहाँ पता किए तो नहीं थी भैंस।
जी। जी।
इसके बाद एक सौ बारह नंबर फ़ोन किए, वहाँ से आए और रिपोर्टिंग करके लेके चले गए।
अच्छा, अभी तक थाने वाने पे एप्लीकेशन वगैरह?
अभी तक अभी थाने पर भी एप्लीकेशन नहीं दिया है, एक सौ बारह नंबर फ़ोन किए हैं, आएंगे।
शीतलहर की बहुत ही कड़ाके की ठंड पड़ रही है, आप लोग देख रहे हैं स्कूल से लेकर तमाम चीज़, दफ्तर भी बंद कर दिए गए हैं। लेकिन सवाल इस बात का है कि चोर अपनी कहीं न कहीं नाकामी से बाज नहीं आ रहे हैं। इस ठंड में आपसे मैं बता दूं कि दो भैंस को एक कमरे से, आपको मैं दिखाना चाहता हूं, कैमरामैन से कहूंगा थोड़ा आगे आएंगे और उस स्थान को दिखाएंगे। ये देखिए, यही वो रूम है, इसी में थे ना, देखिए यही वो रूम है, इसी रूम में भैंस बांधी हुई थी और यहीं से भैंस कर निकाल कर चोर लेकर भाग जाते हैं। बड़ा सवाल इस बात का है कि उन चोरों को कि किस तरह से ले गए। बगल में सोए भी थे और रूम का पूरा नज़ारा आप देख रहे हैं, कहीं न कहीं थोड़ा सा गेट टाइप का खुला भी है और यहीं से चोर भैंस को छोड़ते हैं और पिकअप पर लाद कर लेकर फरार हो जाते हैं। मैं चाहूँगा कि ऐसे पुलिसकर्मियों को भी ध्यान देना चाहिए जो हर बॉर्डर पर मौजूद हैं। बनवा पुलिस बूथ पर वहाँ भी पुलिस मौजूद है, मीरगंज थाना बगल में पड़ता है, मियाँचक पुलिस बूथ बगल में पड़ता है, बरसठी थाना भी बगल में है, लेकिन यहाँ से जब चोर चोरी करके लेकर भाग जा रहे हैं, कैसे प्रशासन पर लोग विश्वास करेंगे? सवाल इस बात का है कि प्रशासन खुद नाकाम नजर आ रहा है। वकील साहब ये बताइए कि जैसे आप लोग सक्रिय थे कि नहीं, एकदम सक्रिय नहीं थे आप लोग?
हम लोग सुबह जो है उठे जो है चाचा तो उठे तो जो है तो बताए जो है भैंस नहीं सूचना मिली घर पे तो आए थे यहाँ पर चली भैंसें नहीं है।
जी जी
तो इसके बाद एक सौ बारह नंबर फ़ोन किया गया आए
हाँ जी। छोटी रकम नहीं है, बड़ा सवाल इस बात का, इससे परिवार का पालन पोषण तमाम चीज चलता था और मिला जुला कर दोनों लग रही थी।
दोनों एक जो है लग रही थी एक गाभिन थी जो है।
हाँ, कितना एक में दूध था जो लग रही थी?
एक में करीब करीब छः लीटर था हाँ एक टाइम का।
एक टाइम, और एक जो अभी गाभिन थी।
वो पहला भैंस थी पड़िया पड़िया थे मुर्रा पड़िया है और लगभग उसकी कीमत जो है डेढ़ लाख लगभग अगर जो है।
जी जी जी। बताया जा रहा है कि डेढ़ लाख से दो लाख तक भैंस का रेट बताया जा रहा है। सवाल इस बात का है कि चोर इस तरह से चोरी करेंगे तो प्रशासन से लोग का विश्वास हट जाएगा। अगर अगल बगल पुलिस बूथ हो, थाने हो, तो लगातार जैसा कि कहा जाता है ट्वेंटी फोर्स हमारे देश के पुलिसकर्मी, अब उत्तर प्रदेश हो चाहे अन्य राज्य हो, लगातार खड़े रहते हैं, लेकिन इससे बहुत बड़ी नाकामी देखी जा रही है। इस किसान परिवार का अगर डेढ़ लाख का भैंस चोरी होना, ये भी सवाल है। जो सोए थे इनसे थोड़ा और बातचीत किया जाएगा। जैसे आप कितने बजे उठे थे सुबह में?
सुबह मैं जब दूध का धंधा मेरा हुआ
जी
कि अब निकाले निकालने के गए भैंस नहीं थी सुबह छः बजे।
बताइए, कोई दिक्कत नहीं, बताइए। लगातार जैसा कि अपना सुबह भैंस को गारते भी थे और डेयरी पर ले जाकर उसको दूध को सेल करते थे, लेकिन आज सुबह उठते ही इनके साथ ऐसी घटना हुई है। यह घटना छोटी घटना नहीं है, छोटी रकम भी नहीं है। आप लोग जानते हैं आज इस बेरोजगारी और महंगाई के दौरान इतना महंगाई हो गई है कि छोटा रकम नहीं था, डेढ़ से दो लाख की कीमत थी। और चोरों की पहली हैसियत देखिए कि रात में घर से भैंस को चोरी उठा ले जाते हैं। सवाल इस बात का है कि पुलिसकर्मी हो या कोई थाना हो, इस बात पर विशेष ध्यान देना चाहिए कि रात का समय है, कोई भी गाड़ी जाए और पशु वाली अगर अक्सर गाड़ी जाए तो उसको रोक कर रखना चाहिए, उसकी पूरी जांच करनी चाहिए, कहाँ से आप लिए हैं, उसको वहाँ हाजिर किया जाए। तमाम बातें होती हैं। Hindustan ki bat पर ऐसे ही पॉलिटिकल तमाम बड़ी खबर आप लोग देखते रहें। जय हिंद, जय भारत।